नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि मराठाओं को लेकर जो एक आरक्षण की बात चल रही है, अभी काफ़ी ज़्यादा ये विषय जो है वो गरमाया हुआ है महाराष्ट्र के अंदर। तो हम जानने वाले हैं कि इतिहास क्या रहा है मराठाओं को जो आरक्षण दिलाने के लिए जो बात चली थी 1981 से ये बात जो है वो काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिक्स का हिस्सा बन गई थी। तो सबसे पहले शुरुआत कहाँ से होती है, फिर हम जानेंगे कि मराठा एक्चुअल में कहते किनको हैं, कि भाई मराठा कोई कम्युनिटी है या इनके अंदर कौन-कौन से लोग आते हैं। इन तमाम चीज़ों को हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, देखिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए एक न्यूज़ आती है कि महाराष्ट्र मराठा रिजर्वेशन एक काफ़ी लंबी एक हिस्ट्री रही है कि इसके पीछे कि भाई रिजर्वेशन कैसे लिया जाए Maratha Community के लिए। और अभी हाल ही में कहा गया है कि वहाँ की असेंबली ने, यानी कि महाराष्ट्र असेंबली ने बहुत पहले 16% आरक्षण जो है वो दिया था मराठा को, लेकिन एक टाइम आया कि सुप्रीम कोर्ट ने उसे रिजेक्ट कर दिया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया, उसके ऊपर भी आएंगे हम। तो हाल ही में देखा कि महाराष्ट्र में मराठा समुदाय एक बार फिर से शैक्षणिक संस्थानों और सरकारी नियुक्तियों की आरक्षण की मांग कर रही है कि भाई हमें शिक्षा के अंदर भी आरक्षण चाहिए और हमें जो गवर्नमेंट जॉब होती हैं उनके लिए भी एक आरक्षण चाहिए। देखिए ये जो आरक्षण की मांग है, ये इन्होंने कहा था कि हमें ओबीसी के अंदर भी डाल दीजिए, ओबीसी के अंदर जब अगर हमें डालेंगे तो वहाँ का हमें जो क्या कहते हैं कि रिजर्वेशन वो मिल जाएगा। लेकिन वहाँ पर एक काफ़ी बड़ा इशू ये भी निकल के आता है कि जो महाराष्ट्र के अंदर ओबीसी है उनके लिए वहाँ पे कॉम्पिटिशन आ जाएगा एक तरीके से। तो वहाँ ये नहीं चाहते, मतलब कि जो वहाँ के जो ओबीसी वो नहीं चाहते कि ये ओबीसी के अंदर आ जाए, तो इनके लिए एक अलग से स्टेटस बनाने की बात की गई, एसईबीसी यानी कि socially and educationally backward classes, ये लाया गया ताकि इसके अंडर जो है Maratha Community जो है उनको रिजर्वेशन जो दिया जा सके। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है हम एक बार मराठा के आरक्षण की जो मांग है उसकी इतिहास और आज की जो सिचुएशन है उसको समझ लेते हैं। देखिए मराठा जातियों का एक समूह है, ऐसा नहीं कि मराठा इकलौती एक जाति है, नहीं, इसके अंदर किसान भी आते हैं, जमींदार भी आते हैं और भी अन्य व्यक्ति इसके अंदर शामिल हैं। जो पूरे राज्य का 33% आबादी है, ये आप कोई छोटी मोटी आबादी नहीं है। मान लीजिए मतलब वहां पर अगर 300 लोग रहते हैं महाराष्ट्र महाराष्ट्र के अंदर, तो 100 लोग जो है उसमें मराठा हैं, तो ये समझिए आप। हालांकि अधिकांश जो है मराठा जो क्या क्या बोलते हैं, मराठी भाषा बोलते हैं। अब इस ये चीज़ काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि सभी मराठी भाषी व्यक्ति जो है वो मराठा नहीं है, हाँ, लेकिन सारे मराठा जो है वो मराठी जरूर बोलते हैं। ऐतिहासिक रूप से उनकी पहचान जो है वो एक तरीके से योद्धा के रूप में की जाती है, या फिर उनको जाना जाता है कि उनके पास काफ़ी ज़मीन है एक तरीके से। फिर क्या हुआ कि भाई इतनी ज़्यादा जो इनके पास ज़मीन है, योद्धा रहे हैं, तो इनको आरक्षण की क्या ज़रूरत आन पड़ी।
तो देखिए बहुत टाइम बीता, एक कृषि संकट हमें देखने को मिला, बेरोजगारी हमें देखने को मिली, शैक्षिक अवसरों की कमी देखने को मिली। ये बहुत सारे जो फैक्टर जो हैं जो Maratha Community को पीछे धकेल देते हैं। सामाजिक और आर्थिक पिछड़ापन का इनको सामना करना पड़ जाता है। ये समुदाय अभी भी ग्रामीण अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। देखिए ये कोई सामाजिक आर्थिक पिछड़ापन का ये जो सामना कर रहे हैं कोई केवल बोलने की बात नहीं है। सर्वे किया गया, सर्वे करने में ये जो मतलब कि हाई कोर्ट ने कमेटी बिठाई, तो कमेटी जब बिठाई गई तो वहां पर ये पाया गया कि वाकई में यहाँ पर जो है कि जो Maratha Community है वो काफ़ी ज़्यादा पिछड़ी हुई है, सोशली और इकोनॉमिकली जो है यहाँ पर पिछड़ापन ये जो है वो महसूस कर रहे हैं, तो इनको रिजर्वेशन दिया जाना चाहिए। ये एक्चुअल में कमेटी बिठाई गई और कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशन भी दी। इसलिए क्या चाहते हैं मराठा कि उनको एस ई बी सी यानी सोशली इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास की श्रेणी के तहत जो है कि यहाँ पर इनको आरक्षण दिया जाना चाहिए कि भाई यहाँ पर सरकारी नौकरियों के अंदर या फिर जो शैक्षणिक संस्थान है वहाँ पर आरक्षण की मांग जो है ये मांग कर रहे हैं। अब थोड़ी इतिहास के ऊपर आते हैं। 2017 की बात है, जो रिटायर्ड जस्टिस थे एन जी गायकवाड़, उनकी अध्यक्षता वाले 11 सदस्यीय आयोग ने सिफारिश की थी कि मराठाओं को एस ई बी सी के तहत जो है वो आरक्षण दिया जाना चाहिए। बाकायदा कमेटी बनी, वहां पर रिकमेंडेशन दी गई, जब जाके पता चला कि हाँ भाई यहाँ वाकई में जो Maratha Community है उनको आरक्षण की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। फिर 2018 आ जाता है। 2018 में क्या हुआ, महाराष्ट्र की जो विधानसभा है वहां पर मराठा समुदाय के लिए 16% आरक्षण का प्रस्ताव जो है वो विधेयक लाते हैं और वो पारित कर देते हैं। 2018 में बॉम्बे हाई कोर्ट ने इसको बरकरार रखा, कहा कि हाँ 16% की बजाय आप क्या करिए, शिक्षा के अंदर तो 12% कर दीजिए और नौकरियों के अंदर आप इसको 13% कर दीजिए। ये बात हो गई। ये मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट में चला जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने इस कार्य के ऊपर रोक लगा दी और कहा कि ये जो मामला है बड़ी पीठ के पास जो है हम इसको भेज देते हैं, मुख्य न्यायाधीश के पास इसको भेज दिया जाता है। 2020 की बात आती है, 2021 आ जाता है। 2021 में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि उन्नीस सौ बानवे में निर्धारित कि भाई किसी भी सूरत के अंदर, किसी भी हाल के अंदर जो 50% की जो एक सीमा तय की गई थी, इससे ज़्यादा आप आरक्षण नहीं कर सकते, उसका आप लिमिट जो है वो क्रॉस करें, क्योंकि आप 12% दे रहे हैं शिक्षा के अंदर, 13% आप दे रहे हैं नौकरियों के अंदर, जिससे क्या है आरक्षण जो 64% और 65% तक बढ़ा दिया गया था। जिससे कहा कि आप इससे क्या है उल्लंघन हो रहा है। जो एक इंदिरा साहनी फैसला हुआ था उन्नीस सौ बानवे में, जिसमें सर्वोच्च न्यायालय ने यह साफ बोल दिया था कि आरक्षण की सीमा जो है 50% ही होगी, केवल कुछ असामान्य और असाधारण स्थितियों में दूर दराज यानी रिमोट इलाके हैं जहां पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जहां पर देखा जाना चाहिए कि ऐसी सिचुएशन बन गई है कि यहां पर ये 50% की जो कैप है इसको हटाना जरूरी हो गया है, तो वहां पर ये छूट दी जा सकती है। लेकिन महाराष्ट्र के अंदर क्या है कि ऐसी कोई असाधारण परिस्थिति नहीं है, असाधारण स्थिति नहीं है, जिससे क्या है कि यहाँ पर आप इस 50% सीमा का उल्लंघन कर रहे हैं, जिसको इन्होंने असंवैधानिक घोषित कर दिया और यहाँ पर कहा कि आप ये जो रिजर्वेशन है वो ये नहीं दे सकते।
इसके अलावा न्यायालय ने यह फैसला सुनाया कि राज्य के पास किसी समुदाय को, यह काफी इंपॉर्टेंट बात है, किसी समुदाय को सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े का दर्जा देने का कोई अधिकार नहीं है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है, ऐसा नहीं है कि वो स्टेट गवर्नमेंट बोलेगी कि हाँ ये जो पर्टिकुलर कम्युनिटी है ये बैकवर्ड में चलेगी, ऐसा उनके पास अधिकार ही नहीं है। न्यायालय के अनुसार केवल राष्ट्रपति ही क्या कर सकता है कि सामाजिक और पिछड़े वर्ग की केंद्रीय सूची में बदलाव कर सकता है, राज्य केवल सुझाव दे सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, ये 102वां संविधान संशोधन था जिसके अंदर ये बात बोली गई थी। अभी 102वां संशोधन के अंदर भी मैं आप लोगों को बताऊं कि वहां पर क्या हुआ था। अब बोला गया कि इसके तहत चलते इसको असंवैधानिक दर्जा दे दिया गया। सर्वोच्च न्यायालय ने इस बात पर प्रकाश डाला कि मराठा समुदाय के लिए अलग आरक्षण जो है वो एक तरीके से आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 का उल्लंघन करता है, आप उसको नहीं दे सकते। अब बात कर लेते हैं वर्ष 2022 आ जाता है। नवंबर 2022 ने सर्वोच्च न्यायालय का जो आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए जो 10% कोटा यानी ईडब्ल्यूएस जो घोषित किया गया था, कहा कि आप जब तक कि मराठा के लिए कोई अलग से सॉल्यूशन नहीं निकल जाता है तब तक आप एक काम करिए कि ईडब्ल्यूएस कोटे से आप लाभ उठा लीजिए। अब यहाँ पर आप देखिए 33% जो है यहाँ पर पॉपुलेशन है स्टेट, स्टेट में Maratha Community की। जब से जो महाराष्ट्र, महाराष्ट्र जो स्टेट बना है 1960 में, तब तक 20 चीफ मिनिस्टर हुए, उसमें से 12 जो चीफ मिनिस्टर हैं वो Maratha Community से आते हैं। इवन जो आज की डेट में एकनाथ शिंदे जी जो है महाराष्ट्र के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो खुद मराठा है वहां पर। अब देखिए काफी स्ट्रॉन्ग होल्डिंग रही है इनकी, लेकिन बावजूद इसके आप सिचुएशन देखेंगे तो Maratha Community है काफी ज्यादा बैकवर्ड हो गई है, वहां पर वो सोशली और इकोनॉमिकली पिछड़े जाते जा रहे हैं। आप देखिए बहुत सारी चीजें हैं, फैक्टर्स जो हैं वो यहाँ पर कम्युनिटी को पीछे की तरफ धकेल रहे हैं। डेफिनेटली इनको ऊपर लाना है तो एक तरीके से आरक्षण की जरूरत यहाँ पर ये मांग कर रहे हैं। तो डिमांडिंग ऑफ रिजर्वेशन, देखिए कब से शुरू हुआ, 32 साल पहले ये प्रोटेस्ट शुरू हुआ था। मरा, मथाड़ी लेबर यूनियन लीडर जो है अन्ना साहेब पाटिल ने मुंबई में शुरू की थी। तब से लेकर 1981 में मराठा जो रिजर्वेशन है वो एक इंटीग्रल पार्ट बन गया स्टेट में पॉलिटिक्स के अंदर। तब से जब भी यहाँ पर चुनाव होते हैं तब भी Maratha Community के लिए एक तरीके से चुनाव की आरक्षण की बात जो है उठ के सामने आ जाती है। अब 102वां संशोधन क्या है इसको समझ लीजिए। 2018 में ये संशोधन लाया गया था। इसने क्या किया, संविधान में आर्टिकल 338 बी और 342 ए प्रस्तुत किए थे। यहाँ पर इसके बाद इंसर्ट किए थे यानी इंट्रोड्यूस किए थे, ऐसे समझिए। 338 बी क्या कहता है, नव स्थापित राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग से संबंधित था, और 342 राष्ट्रपति को किसी राज्य में सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े समुदाय को निर्देशित करने का अधिकार है। मतलब वही यहाँ पर डिसाइड कर सकते हैं कि कौन जो है वो सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड कम्युनिटी है। ये राष्ट्रपति के पास पावर चली गई थी। इसमें कहा गया है कि आरक्षण का लाभ देने हेतु सामाजिक और पिछड़े वर्गों के लिए किसी समुदाय को केंद्रीय सूची में शामिल करना जो है वो संसद का कार्य है। अब एक जो चीज़ आती है कि अब यहाँ पर असंवैधानिक घोषित कर दिया गया, इनको यहाँ पर रिजर्वेशन नहीं दिया जा रहा, तो क्या यहाँ पर कर सकते हैं? क्या कोई तरीका है जो इन रिजर्वेशन दी जा सकती है मराठा को? डेफिनेटली आप एक काम करिए, पचास परसेंट की जो कैप है उसको हटा दीजिए। वो कैसे हटाएंगे? संसद जो है वो ऑब्वियसली वहाँ पर एक अमेंडमेंट करेगा। अमेंडमेंट क्या करेगा कि भाई यहाँ पर है आप इतना रिजर्वेशन दे सकते हैं। अब इससे क्या होगा कि काफ़ी सारे स्टेट जो हैं फिर वही मांग उठाने लग जाएंगे। ये एक इसका ड्रॉबैक भी हो सकता है, लेकिन हाँ इसके सॉल्यूशन भी हैं। पचास परसेंट की कैप वहाँ पर हटा दी जाए, और भी काफ़ी सारे तरीके हैं। देखते हैं आने वाले टाइम में इन सब चीज़ों को कैसे सुलझाया जाता है। ये जो है आज का टॉपिक था कि Maratha Community जो है ये रिजर्वेशन की मांग कर रही है। रिजर्वेशन की मांग की जो एक इतिहास जो है वो भी आप लोगों को बताया गया है। अगर वीडियो पसंद आई है, समझ आई है, तो मुझे कैसे बता सकते हैं। डेफिनेटली वीडियो को लाइक करके, कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, अपने विचार वहाँ पे रख के। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो के पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching.